hello friends welcome to my channel friends देखो आज मैं आपके लिए एक डिजाइन लेका हैं बहुत ही प्यारा सा यूनिक से डिजाइन है और केवल 6 फंदों का ये डिजाइन है चैफंदो का डिजाइन है और चार रो का डिजाइन है उसी कोई हमने चार जो रो होया है डिजाइन की उनी कोई हमने repeat करते वह जाना है बहुत ही कुपसूरस सा डिजाइन है आप किसी के भी sweater पर आप इसे apply कर सकते हो तो friends अगर video पसंद आती हो तो लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब चरूर करिएगा तो फिर चलो स्टार्ट करते हैं देखो फ्रेंड्स ये डिजाइन राइट साइड से स्टार्ट होता है अब देखिए, फैस्ट रो है और राइट साइड है अब हम पहली सलाई कैसे बुनेंगे तीन फंदे पहले हम उल्टे बुनेंगे देखिए, एक, दो, और तीन तीन फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा पीछे करेंगे और अब तीन फंदे, एक, दो, और तीन तीन फंदों के बाद हमने यहां से सलाई डालनी ऐसे तीन फंदों के बाद सलाई डालनी है और एक फंदा हमने इस तरह से बुनना है ऐसे देखिए और इसे बुनने के बाद हमने एक फंदा सीधा बुनना है और इस फंदे को इस पर ऐसे से इस तरह से उतार के निकालना है ऐ ठीके अब हम यह जो दो फंदे बचे हैं इनको हम उल्टे बुनेंगे दो फंदे उल्टे एक और दो अब हम तीन फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो और तीन दागा पीछे करेंगे एक दो तीन फंदों के बाद हम यहाँ पे ऐसे सलाई डालेंगे और इस तरह से इसे बुनके ऐसे निकालेंगे और एक फंदा सीधा बुनेंगे और इस फंदे को इसके उपर से डालते वे ऐसे करेंगे ठीक है और यह जो दो फंदे हैं, इनको हमने धागा अपनी साइड करके उल्टे बुनने हैं, एक और दो, अगें तीन फंदे उल्टे, एक दो और तीन, धागा पीछे करना है, एक दो और तीन फंदों के बाद हमने यहां डालना है धागा, और ऐसे एक फंदा हम सीधा बुनेंगे, और इस फंदे को हमने ऐसे करके उतारना है और दो फंदे, अब यह जो बच्चे दो फंदे इन्हें हम इस तरह से उल्टा बुनेंगे again 3 फंदे उल्टे first row हमारी complete हो गई है, अब हम आते हैं second row second row है हमारी, second row back side अब देखिए, सेकंड रोब पे हमें, जो फंदे हम सीधी तरफ से उल्टे बुने थे, इस साइड से हम उन्हें सीधा बुनेंगे, तीन फंदे सीधे और तीन फंदे जो डिजाइन के थे, वो उल्टे, तीन फंदे हम सीधा बुनेंगे, तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो और तीन, तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टे, तीन फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे पूरी सलाई हम इसी तरह से बुनेंगे, तीन सीधे, तीन उल्टे, तीन सीधे और तीन उल्टे, यानि कि जो हमने उस साइड से उल्टे बुने थे वो इस साइड से सीधे हो जाएंगे सीधे बुने जाएंगे, देखिए, सेकंड रो भी हमारी कंप्लीट हो गई है अब हम आ गए हैं थार्ड रो पे यह देखिए, अब हमारी थार्ड रो है यह आ गई थार्ड रो, थार्ड रो पे हमने यह दिखिए जो उल्टे फंदे हैं, तीन फंदे जो इस साइड से उल्टे दिख रहे हैं, उन्हें हम उल्टा ही बुनेंगे, जो फंदे उल्टे दिख रहे हैं, वो उल्टे बुने जाएंगे, और जो फंदे यह बुनाई के जो तीन फंदे हैं, वो हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, और तीन, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे उल्टे, पूरी सलाई हम इसी तरह से बुन के कम्प्लीट करेंगे, देखो, राइट साइड मेंने पूरी बुन्दी है, अब हम आ गए रॉंग साइड, रॉंग साइड पर हमने यह देखिए, जो फंदे सीधे हैं, सीधे दिख रहे हैं, वो सीधे बुने जाएंगे, और जो फंदे उल्टे हैं, यह तीन, यानि कि तीन फंदे सीधे और तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे, तीन पंदे सीधे और तीन पंदे उल्टे, इसी तरह से पूरी सलाई हमारी complete बुनी जाएगी, मैंने फॉर्ट रो भी बुन दी है, तीन पंदे उल्टे, तीन पंदे सीधे करके मैंने ये बुनी है, अब हम आ गए हैं, फिर से राइट साइड, फिर से हमने फर्स्ट रो जैसे बुनना है, जैसे हमने फर्स्ट रो भुनी थी, फर्स्ट रो, सेकंड और थर्ड और फॉर्थ, उन्हीं सलाईयों को हमने repeat करते वे जाना है, और ये डिजाइन हमारा बन जाएगा, ओके फ्रेंड्स, बाई!